Hello guys, welcome back to TellyWood Replay. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं बिग बॉस सीजन 18 के बारे में। काफ़ी सारे लोग ये पूछ रहे थे कि बिग बॉस का जो सीज़न 18 है ओरिजिनली ये जो है नौ बजे के टाइम स्लॉट पे ही आने वाला था, लॉन्च होने वाला था, यानी कि सैटरडे टू संडे पर भी वीकेंड का वार वाले एपिसोड्स में भी। लेकिन इसके जो वीकेंड का वार वाले एपिसोड्स हैं वो आधा घंटा लेट स्टार्ट हो रहे हैं, यानी कि साढ़े नौ बजे के टाइम स्लॉट पर एक्चुअल में स्टार्ट होते हुए देखने को मिलते हैं। इसके एक्चुअल जो कारण है इसके पीछे का वो क्या है और क्या रीज़न है डिसीजन के पीछे, आइए जान लेते हैं। सबसे पहले आप लोगों को बताऊं कि ओरिजिनल प्लान यही था कि जैसे कि जो शो का प्रीमियर था यानी कि पहला एपिसोड था वो नौ बजे पे हुआ था, वैसे ही सैटरडे टू संडे भी हर हफ्ते वीकेंड पे ये नौ बजे ही आने वाला था। लेकिन फिर Colors TV ने ये चीज़ जो है चेंज करी, ये डिसीजन जो है वो उसको बदला एंड इसको साढ़े नौ बजे की टाइम स्लॉट जो है वो दे दी। अब हम बात करें क्यों दी, तो गाइस उसके पीछे का कारण है वो ये है कि सीरियल Mangal Lakshmi नौ बजे के टाइम स्लॉट पे आता है, जो कि करंटली Colors TV के फिक्शनल सीरियल्स में से सबसे ज़्यादा टॉप सीरियल्स में से एक है, हाईएस्ट टीआरपी वाले सीरियल्स में से एक है। एंड अगर वो सीरियल भी ये दिनों पे चलता है, सैटरडे टू संडे चलता है, तो कलर्स वालों को फ़ायदा ही है, बिकॉज नौ बजे के टाइम स्लॉट पे ऑलरेडी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहा है उनके लिए। दूसरी ओर बिग बॉस को अगर वो साढ़े नौ बजे भी करेंगे तो बिग बॉस पे ऐसा कोई असर नहीं पड़ेगा, कोई बैड इफेक्ट नहीं पड़ेगा। टीआरपी जितनी नौ बजे पे आनी है बिग बॉस की उतनी साढ़े नौ बजे पे भी आएगी। तो जो हाई टीआरपी सीरियल है Mangal Lakshmi, उसका दो दिनों का जो टेलीकास्ट है वो कलर्स वाले रो, रोकना नहीं चाहते, बिकॉज उससे इतने ज़्यादा अच्छी तरह से जब फैंस कनेक्ट हो रहे हैं तो क्यों उनका लिंक तोड़ना। तो जितना ज़्यादा पॉपुलर सीरियल है उसको रोज़ ही वो चलाएंगे तो उनका ही फ़ायदा है। यही रीज़न है कि इसको साढ़े नौ बजे का दिया गया है वीकेंड का वार पे। एंड ऑल्सो खतरों के खिलाड़ी जब आया करता था सैटरडे टू संडे, वो भी साढ़े नौ बजे पर ही आ रहा था। वो भी Mangal Lakshmi का जो लॉन्च है, आई मीन Mangal Lakshmi का जो टेलीकास्ट है उसको नहीं रोक रहा था, उसको रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा था। जो जैसे पहले चल रहा था साढ़े नौ बजे पे सैटरडे टू संडे वाला रियलिटी शो का सिस्टम, वैसे ही Colors TV ने उसी को कंटिन्यू रखा है, ताकि जो Mangal Lakshmi के फैंस हैं वो निराश ना हो और जो प्रॉफिटेबल सीरियल है उनका Mangal Lakshmi उसका जो टेलीकास्ट है वो कम ना हो। एक तो ये काफ़ी बड़ा रीज़न है कि उन्होंने साढ़े नौ बजे पे इसको रखा है। एंड एक और जो रीज़न है वो ये है कि स्पेशली वीकेंड्स पे, सैटरडे टू संडे पे बिग बॉस एक बार ख़त्म हो गया तो इसके बाद, इसके एपिसोड के बाद अगला सीरियल कलर्स के पास कोई नहीं है जो सैटरडे टू संडे पे लेट नाइट टाइम स्लॉट पे चले। तो इस करके जितना लेट स्टार्ट होगा, साढ़े नौ बजे अगर स्टार्ट हो रहा है तो चलेगा साढ़े ग्यारह के अराउंड तक, तो कलर्स वालों को भी फ़ायदा है। जितना आगे मिड नाइट तक शो खींचा जाएगा तब तक की जो टाइम स्लॉट है तब तक व्यूअरशिप जुड़ी रहेगी Colors TV पे सैटरडे टू संडे वाली टाइम स्लॉट पर भी। तो इस करके Colors TV वालों को फ़ायदा ही है। वो तो यही चाहते हैं कि साढ़े नौ बजे स्टार्ट हो तो चलो अच्छा है, ग्यारह बजे की जगह साढ़े ग्यारह तक और खींचा जाएगा शो, तो उनको फ़ायदा ही है दोनों साइड से। इस करके बिग बॉस नौ बजे की जगह साढ़े नौ बजे आ रहा है। वैसे मेरा ओपिनियन ये है कि नौ बजे ही आना चाहिए, नौ बजे ही सही रहता है, लेकिन चलो साढ़े नौ बजे आधे घंटे का कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है। कमेंट सेक्शन में आप लोग अपनी ओपिनियन बताइए। आने वाले दिनों में और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।